ताड़ोबा अंधारी टाइगर रिजर्व के बफर जोन में शिवनी वन रेंज के अंतर्गत मोहाड़ी गांव में शुक्रवार सुबह एक दर्दनाक घटना में दो तेंदुओं ने उत्पात मचाते हुए छह ग्रामीणों को घायल कर दिया। यह घटना छह घंटे तक चली क्योंकि एक तेंदुआ एक घर में घुस गया था, जिससे निवासियों और वन विभाग के बीच काफी तनाव पैदा हो गया। कड़ी मशक्कत के बाद वन विभाग ने घर में शरण लिए हुए तेंदुए को सफलतापूर्वक पकड़ लिया, जबकि उत्पात मचाने वाला दूसरा तेंदुआ अभी भी फरार है। सिंदेवाही तालुका के शिवनी वन क्षेत्र में शुक्रवार सुबह करीब छह बजे यह नाटकीय घटना हुई। ग्रामीणों ने एक शावक के साथ एक मादा तेंदुए को गांव की ओर आते देखा, जिससे यह हड़कंप मच गया, जिसके बाद अफरा तफरी में तेंदुए ने छह ग्रामीणों पर हमला कर उन्हें घायल कर दिया, जिनके नाम विजय देवगिरीकर 35 वर्षीय, मनोहर दांडेकर 50 वर्षीय, जितेंद्र दांडेकर 30 वर्षीय, सुभाष दांडेकर 25 वर्षीय, ऋतिक वाघमारे 18 वर्षीय और पांडुरंग नन्नावरे 32 वर्षीय है। घायलों का पहले स्थानीय प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में इलाज किया गया और उनके बाद उनकी चोटों की गंभीरता को देखते हुए उन्हें चंद्रपुर के जिला अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया। तेंदुओं में से एक ने बारेकर परिवार के घर में शरण ली। वन विभाग द्वारा जाल लगाकर उसे पकड़ने के कई प्रयासों के बावजूद तेंदुआ गिरफ्त में नहीं आने से ताड़ोबा मुख्यालय के एक विशेष टीम को बुलाया गया। पशु चिकित्सा वन्यजीव अधिकारी डॉक्टर रविकांत खोबरागड़े और शार्प शूटर अजय मराठे के नेतृत्व में रैपिड रिस्पांस यूनिट ने तेंदुए को पकड़ने के लिए एक टीम का गठन किया। घर के अंदर मौजूद जानवर को बेहोशी को डॉट मारकर शांत करने में कामयाब रहे। छह घंटे के तनावपूर्वक ऑपरेशन के बाद तेंदुए को गिरफ्त में लाया गया, जिसके बाद पिंजरे में डाल दिया गया। तेंदुए के घुसने के बाद सैकड़ों ग्रामीणों ने बारेकर के घर को घेर लिया था। आरएफओ शिवनी रेंज विदेश कुमार गलगट के नेतृत्व में वनकर्मियों की टीम 10 मिनट के भीतर मौके पर पहुंच गई, लेकिन भारी भीड़ के आक्रोश के कारण वन विभाग को सिंदेवाही पुलिस को सुरक्षा हेतु बुलाना पड़ा। इसके लिए सिंदेवाही पुलिस स्टेशन प्रमुख तुषार चौहान ने गांव में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था की। पकड़े गए तेंदुए को अब सुरक्षित कर लिया गया है, लेकिन दूसरा तेंदुआ जो उत्पात मचाने में शामिल था अभी भी पकड़ से बाहर है। आरएफओ गलगट के नेतृत्व में वन विभाग दूसरे तेंदुए को पता लगाने और उसे पकड़ने के लिए लगातार प्रयास कर रहा है। गांव में महत्वपूर्ण स्थानों पर कैमरा ट्रैप लगाए गए हैं और ग्रामीणों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए गश्त बढ़ा दी गई है। चंद्रपुर के सहायक वन संरक्षक संकेत वाटोरे ने भी बचाव अभियान की निगरानी और स्थिति का आकलन करने के लिए घटनास्थल का दौरा किया। आरएफओ गलगट ने बताया कि पकड़ा गया तेंदुआ एक वयस्क मादा है। उन्होंने दावा किया कि अभी यह स्पष्ट नहीं हुआ कि दूसरा तेंदुआ उसका शावक है या साथी। गलगट ने बताया कि उन्हें तेंदुए के बारे में सूचना मिली थी कि मोहाड़ी गांव के पास गुरुवार शाम से तेंदुआ एक जोड़ा घूम रहा है। वनकर्मियों की टीम ने रात भर गांव और उसके आसपास गश्त की और तेंदुए को भगाने के लिए पटाखे फोड़े। हालांकि सुबह तेंदुआ फिर से गांव में आ गया और उत्पात मचाना शुरू कर दिया। चंद्रपुर वैसे भी मानव वन्यजीव संघर्ष चरम सीमा पर है। जंगल के नजदीक क्षेत्र के गांव हमेशा जंगली जानवरों की दहशत के लिए जाने जाते हैं। कौन कब जंगली जानवर का शिकार हो जाएगा, इसी उधेड़बुन में जिंदगी जीते हैं। चंद्रपुर से INBCN NEWS के लिए सुनील तायडे की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
125 वर्षों से महर्षि कर्वे स्त्री शिक्षण संस्था पुणे द्वारा संचालित Cummins College of Engineering for Women Nagpur, एकमात्र इंडस्ट्री सहायक कॉलेज, सर्वाधिक core placement, 100% internship, sanitised hostel और हाइजेनिक मेस सुविधा, बस सुविधा, स्कॉलरशिप। आज ही प्रवेश ले। कमिंस ब्रांच कुठलीही असो, माझी निवड कमिन्स nagpur.